नमस्कार, Prime News24 में आपका स्वागत है। मैं हूँ अग्रिमा जादौन और खबर हरियाणा से है। मुख्यमंत्री ने किया हरियाणा के राखीगढ़ी पर बनाए गए विशेष आवरण को जारी। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने अधिकारियों को निर्देश दिए हैं कि राज्य की प्राचीन धरोहरों को पर्यटन की दृष्टि से विश्व के मानचित्र पर लाने की पहल करें। इसमें महाभारत काल से जुड़े धर्म क्षेत्र कुरुक्षेत्र, सिंह साम्राज्य की पहली राजधानी लोहगढ़ या मोहनजोदारो व हड़प्पा से भी पहले की सभ्यता से जुड़ी धरोहरों को शामिल किए जाने की आवश्यकता है। मुख्यमंत्री आज पुराप्त पुरातत्व एवं संग्रहालय विभाग द्वारा भारतीय डाक विभाग के सहयोग से प्राचीन सिंधु घाटी सभ्यता के प्रसिद्ध पुरातत्व की हरियाणा के राखीगढ़ी पर बनाए गए विशेष आवरण को जारी करने के अवसर पर बोल रहे थे। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने शुक्रवार को पुरातत्व एवं संग्रहालय विभाग द्वारा भारतीय डाक विभाग के सहयोग से प्राचीन सिंधु घाटी सभ्यता के प्रसिद्ध पुरातात्विक स्थल हरियाणा के राखीगढ़ी पर बनाए गए विशेष आवरण को जारी किया। मुख्यमंत्री ने इस अवसर पर धनतेरस व दीपावली की शुभकामनाएँ देते हुए कहा कि पौराणिक कथाओं व संस्कृति और इतिहास का अपना एक महत्व होता है। कोई भी देश व प्रदेश तब तक प्रगति नहीं कर सकता जब तक वहां की युवा पीढ़ी को अपने इतिहास व संस्कृति की जानकारी नहीं होती। उन्होंने कहा कि हरियाणा में सौ से अधिक ऐसे स्थल हैं जिनका ऐतिहासिक व पौराणिक दृष्टि से महत्व है और ऐसे स्थलों को संरक्षण करने के लिए दिशा में कार्य करना चाहिए ताकि भावी पीढ़ी को प्राचीन संस्कृति के महत्व और प्रेरित किया जा सके। मुख्यमंत्री ने कहा कि ऐसे स्थलों को सहेज कर रखने और उन्हें विकसित करने से पर्यटन को भी बढ़ावा मिलेगा। उन्होंने कहा कि सिख साम्राज्य के प्रथम सेनापति बाबा बंदा सिंह बहादुर ने मुगलों के अत्याचार के विरुद्ध जो लड़ाई लड़ी थी उसकी शुरुआत हरियाणा से ही हुई थी और उनकी राजधानी लोहगढ़ यमुना नगर को भी पर्यटन की दृष्टि से विकसित करने की पहल की गई है। वहां पर एक संग्रहालय व मार्शल आर्ट स्कूल की स्थापना की जा रही है। इसके अलावा सरस्वती नदी के उद्गम स्थल आदि बद्री को भी भव्य रूप दिया जा रहा है। Prime News24 के लिए हरियाणा से ब्यूरो की रिपोर्ट।
आज का दिन बहुत महत्वपूर्ण है। जैसा हम जानते हैं कि आज धनतेरस का दिन है और महर्षि धन्वंतरी जी का आज जयंती का दिन है। और ऐसे ही आने वाला कल दीपों का त्यौहार है, दीपावली है। तो सर्वप्रथम इन दोनों उत्सवों पर आप सबको बहुत बहुत बधाई और शुभकामना देता हूँ। और जैसा आज के कार्यक्रम में हम लोग देखते हैं कि अपने भारत की प्राचीन संस्कृति, हमारा इतिहास जिन चीज़ों से जुड़ा हुआ है, उसी में एक ऐसा जिसको कहना चाहिए हरियाणा का एक विशेष महत्व का स्थान है, वो राखीगढ़ी। और राखीगढ़ी के ऊपर जो आप लोगों ने एक आवरण का एक तैयार किया है और उसको विमोचन उसका आज हो रहा है, ये एक यादगार के रूप में बना रहेगा और इसका एक प्रकार से आने वाली पीढ़ियों को भी लाभ होता है। ऐसी जो यादगार चीज़ें होती हैं उसका हमेशा आने वाली पीढ़ियों को लाभ होता है। इस विमोचन के अवसर पर भी आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं।
इन ऐतिहासिक चीज़ों का जो प्राचीन चीज़ें हैं, उनका संरक्षण करना, आने वाली पीढ़ी के लिए उसको बचा के रखना, उनको प्रेरणा देना, ये बहुत आवश्यक है। सौभाग्य से हमारे भारतवर्ष का जो इतिहास है, वो जैसा बताया कि दुनिया की प्राचीनतम सभ्यताओं में से एक है। अभी कितने वर्ष पुराना है, इसके बारे में अभी कोई बहुत आंकलन जो ऐतिहासिकज्ञ हैं वो कितना करते हैं, हज़ारों साल तो बताया ही जाता है। अगर हम महाभारत का इतिहास देखें तो हरियाणा से ही जुड़ा हुआ है। भगवान कृष्ण ने जहाँ कुरुक्षेत्र के अंदर गीता का उपदेश दिया, वो भी लगभग 2000 वर्ष तो ये हो गए, 3000 बीसी वो है। और लगभग ये सारी सभ्यताएँ भी, चाहे वो मोहनजोदड़ो की सभ्यता है, चाहे जो इस प्रकार के सारे हमारे सिंधु घाटी की सभ्यता है, हड़प्पा की सभ्यता है, ये सब भी कोई ढाई हज़ार तीन हज़ार साल पुरानी, बीसी पुरानी, ये सब उस समय की हैं। तो आज जगह जगह पर उनके जो अवशेष मिल रहे हैं, उनको बचा कर रखना और उनको संभाल कर रखना, उनको आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के माध्यम से उसको सुरक्षित रखने से मैं समझता हूँ कि बहुत बड़ा काम हम लोग कर रहे हैं।